नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक डिलीशियस सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हमने तैयार करा है सुपर फूड मिलेट से। तो मिलेट में हमने यूज़ करा है रागी का। इसके पहले भी मैं रागी की रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ, तो आप उसे मेरे चैनल पर रिसर्च कर सकते हैं। तो इस kheeranand को बनाने के लिए हमें चाहिए रागी। तो एक भारी तले का हमने बर्तन लिया है और उसमें हमने डाली है आधा कप रागी और इस रागी को हम भून लेंगे। तो हमें इसे ड्राई ही रोस्ट करना है। तो आप देखेंगे रागी का कलर अभी कुछ लाल है और जैसे जैसे हम इसे भूनेंगे और ये अच्छे से फूल भी जाएगी, जितनी इसमें चटकना होगी इजीली चटक जाएगी। तो चार से पाँच मिनट तक हम इसे हाई फ्लेम पे लगातार हिलाते हुए भूनेंगे। और अब देखिए आप इसका कलर हल्का सा चेंज हो चुका है, कुछ इस तरह से थोड़ा डार्क हो चुका है। फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे अब हम और इसमें अब हम डालने वाले हैं दूध। तो हमने इस्तेमाल करा है डेढ़ लीटर दूध का। फ्लेम को स्लो करते हुए हम अपना दूध इसमें छोड़ देते हैं और दूध को उबलने के लिए छोड़ देते हैं। और इस स्टेज में आपको इसे तले से लगातार हिलाना है, क्योंकि जो रागी है वो नीचे चिपक सकती है। तो आप इसे लगातार हिलाते हुए पाँच से सात मिनट तक पकाइए। और इसमें जैसे ही एक उबाल आ जाता है, फ्लेम को आप स्लो कर दीजिए और इसे उबलने के लिए आप छोड़ दीजिए। बीच-बीच में आप इसे हिलाते ज़रूर रहिए। तो ये देखिए जैसे जैसे रागी हमारी पकने लगी है, थोड़ी सी ये फूलने भी लगी है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये मोती की तरह चमकने लगेगी, ट्रांसपेरेंट ये दिखने लगती है। और अगर हम इसे हाथों से प्रेस करते हैं तो इजीली ये प्रेस भी होने लगेगी। तो आपको दिखा देते हैं एक बार और हम अच्छे से। ये देखिए, और अब हम इसे प्रेस कर कर भी चेक कर लेते हैं। तो ये इजीली प्रेस हो रही है और मीडियम फ्लेम पे हम इसे वापस से उबलने के लिए छोड़ देते हैं। दस से पंद्रह मिनट बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप चीनी का बूरा। तो मैं अपनी हर रेसिपी में देसी चीनी का यूज़ करती हूँ, जिससे हमारी जो रेसिपी है और भी हेल्दी हो जाती है। और ये देखिए हमने इसे चीनी के साथ भी दस से पंद्रह मिनट तक पकाया है। बीच-बीच में आप इसे हिलाइए ज़रूर। और इसके लगभग जितने भी दाने थे वो अच्छे से फूल चुके हैं।
और अब हम इसमें डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। तो हमने लिया है एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर और इसे हम अच्छे से दूध में घोल लेते हैं। और घोलने के बाद हम इसे मिक्स कर देते हैं अपनी kheeranand में। तो कस्टर्ड पाउडर हमने मिक्स कर दिया है और लगातार हिलाते हुए हम इसे पाँच से सात मिनट तक कस्टर्ड पाउडर के साथ और पकाएँगे। और दोस्तों, अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन ज़रूर कीजिए। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। तो आधा चम्मच हम लेंगे इलायची पाउडर और उसे भी छोड़ देते हैं अपने kheeranand में और इसे भी मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। जिन लोगों को चावल से एलर्जी है, आप अगर इस तरह से रागी की खीर तैयार करेंगे तो बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी हमारी ये खीर तैयार हो जाती है। और सबसे आखिरी में हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच देसी घी। तो kheeranand में घी ज़रूर डलता है, इससे हमारे जो kheeranand का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है। और घी के साथ इसे मिक्स कर लेते हैं। दो से तीन मिनट तक हम घी के साथ पकाएँगे। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे हम किसी बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, तैयार है हमारी रबड़ीदार kheeranand। तो इसे बाउल में मैं निकाल लेती हूँ और ये देखिए कुछ इस तरह से तैयार हुई है। जैसे जैसे ये ठंडी होगी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही गाढ़ी भी हो जाती है। तो तैयार है हमारी खीर। अब हम इस पे कुछ ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल कर देते हैं। तो हम इस पे डालेंगे पिस्ता और बादाम की कतरन। तो तैयार है हमारी डिलीशियस सी खीर। और ये कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.